Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम पढ़ेंगे class 1 की English Workbook Unit 5। तो इसे पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और पास में दिए गए bell icon को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और बच्चों, अगर आपने Unit 5, Unit 5 में दो चैप्टर है, तो फर्स्ट तो आपका ये है Merry Go Round और सेकंड है circle. अगर आपने ये दोनों चैप्टर नहीं पढ़ा है तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहाँ से निकाल के भी इसे पढ़ सकते हैं। तो चलिए बच्चों, Workbook बनाते हैं। आप भी अपना Workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। तो देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है, pick out 5 things that are round in shape from the help box given below, write them too. अब देखिए इसमें कहा जा रहा है कि हेल्प बॉक्स में बहुत सारी चीज़ें दी गई है, तो इसमें आपको 5 चीज़ आपको इसमें से निकालना है और उसमें से यानी कि जो कि राउंड हो, राउंड शेप में हो, वो आपको निकालना है और उसे आपको लिखना भी है नीचे। तो नीचे देखिए पिक्चर भी दिया गया है, तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं इस तरह से। तो देखिए जैसे कि इसमें क्या-क्या राउंड है, तो राउंड देखिए अर्थ है, तो अर्थ यहाँ पिक्चर में भी है, तो आप अर्थ लिख सकते हैं। और आपके यहाँ पर भी है अर्थ दिया हुआ हेल्प बॉक्स में भी, तो आप इस तरह से लिखिए। सेकंड में देखिए टेनिस बॉल, तो टेनिस बॉल लिखेंगे। उसके बाद थर्ड में सन, सन लिखेंगे। उसके बाद टायर, तो टायर लिखेंगे। उसके बाद रिंग, तो रिंग लिख देंगे। तो ये सारी चीज़ें राउंड है, तो राउंड ही लिखना है, तो इस तरह से लिख देंगे। और उसके बाद है यहाँ पे can you identify these shapes and their names, fill in the blanks with their names. तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि क्या आप इसमें आइडेंटिफाई कर सकते हैं, यानी कि पहचान सकते हैं शेप्स और उसके नाम, ठीक है, आकार और उसका नाम आपको पहचानना है और उसे आपको नीचे लिखना भी है। जो यहाँ पे खाली जगह है उसमें आपको लिखना भी है। तो देखिए यहाँ पे शेप है और इधर क्या है, नेम है। तो शेप और नेम को दोनों यानी कि आपको पहले पहचानना है कि ये कौन सा शेप है। तो ये है ट्रायंगल। अब ट्रायंगल अब इधर लिखना भी है, जिसमें कि देखिए खाली जगह बीच में छूटा हुआ है, नहीं लिखा गया है, तो आपको इसमें भरना भी है ट्रायंगल। तो T R I A N G L E, triangle means क्या हो गया, त्रिभुज। उसके बाद क्या है, राउंड, ये गोल है, राउंड, राउंड मीन्स गोल, R O U N D round, तो ये लिखेंगे। उसके बाद देखिए ये कौन सा शेप है, रेक्टेंगल। रेक्टेंगल मीन्स क्या हो गया, आयताकार।
R E C T A N G L E rectangle. उसके बाद है ये देखिए स्क्वायर। स्क्वायर मीन्स क्या हो गया? चौकोर या चतुर्भुज, ठीक है। तो ये हो गया S Q U A R E square. उसके बाद है ओवल। तो ये कौन सा शेप है? ओवल, यानी कि अंडाकार, O V A L Oval. तो इस तरह से इसे लिखेंगे, शेप पहचानेंगे, लिखेंगे और इसे याद भी करेंगे। और उसके बाद है यहाँ पे join the dotted lines and colour it. अब देखिए यहाँ जो डॉटेड लाइन यानी कि दिए गए हैं तो उसे आपको मिलाना है, एक दूसरे से मिलाना है और आपको इसमें कलर भी करना है। तो ये देखिए ये आपकी बुक में भी होगा, ये जितने भी इस तरह से डॉट डॉट हैं तो ये सारे को आप मिला देंगे अच्छी तरह से और इसमें कलर कर देंगे इस तरह से, जिस तरह से दिया गया है कलर उसी तरह से आप कलर करेंगे। और उसके बाद है join the dots on the flower and then colour it. अब देखिए जो फ्लावर में जो इतने सारे जो डॉट्स दिए गए हैं उसे आपको सारे को मिलाना है और इसमें भी कलर करना है। तो चाहे आप ये स, ये कलर भी कर सकते हैं और अगर आप चाहे दूसरा कलर अपना मनपसंद कलर भी कर सकते हैं, ठीक है, तो कर लीजिएगा। और उसके बाद है यहाँ पे join the dots to form a bird, also colour it. अब देखिए इसमें जो है ना एक बर्ड है, ये बर्ड है ना, तो बर्ड का क्या करना है, इसमें जितने डॉट्स हैं इसे भी आपको सारे को ज्वाइन करना है, मिला देना है और इसमें कलर करना है। तो आप इसे इस तरह से कलर कर दीजिएगा। और उसके बाद है कि join the dots on the leaf and then colour it. अब देखिए ये एक लीफ है और इसमें भी जितने भी डॉट हैं वो आपको मिलाना है और इसमें भी कलर करना है, तो कर लीजिएगा। उसके बाद है यहाँ पे से these words aloud. अब आपको ये सारे जो वर्ड्स हैं ना आपको इसे लाउडली बोलना है। तो इसमें देखिए जैसे कि यहाँ पे दिया गया है ball, hall, call, wall, mall, tall. उसके बाद है sit, pit, hit, kit, bit, fit. उसके बाद है गो, लो, स्लो, मो, रो, बो। उसके बाद है free, tree, three, we, see, he. तो इस तरह से इसे आपको सिर्फ लाउडली बोलना है। अगर आप चाहें तो इसे आप प्रैक्टिस के लिए लिख भी सकते हैं, तो आपसे आपका इससे प्रैक्टिस होगा, ठीक है। उसके बाद है यहाँ पे look at the dotted words given below, join them. तो इसमें क्या करना है, अब आपको ज्वाइन देम करना है, यानी कि आपको इसमें जैसे कि आपने पहले भी बनाया डॉटेड जितने भी डॉट हैं उसे आपको मिलाना है, सारे को मिला देंगे। तो ये जैसे कि लिखा गया है वर्ड, तो इसमें क्या करना है, डॉट को मिला देना है, बस ये आपको इस तरह से ट्रेस करना है। तो इस तरह से आप इसे बना लेंगे, ठीक है।
उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या है, write the words in place of the pictures and complete the story. अब देखिए यहाँ पे जितने भी वर्ड्स यानी कि ये पिक्चर दिया गया है, ठीक है, अब पिक्चर दिया गया है और इसमें देखिए जो खाली जगह है उसमें आपको यानी कि ये स्टोरी कंप्लीट करना है। तो आप ये पिक्चर देखिए और इसमें देखिए कि क्या-क्या हो रहा है, तो इस पिक्चर को देख के ही आपको स्टोरी कंप्लीट करना है और जितने भी यहाँ पे खाली जगह है उसमें आपको भरना है कि क्या आएगा, ठीक है। तो देखिए आप ये आप पिक्चर देख पा रहे हैं, इस पिक्चर में देखिए क्या होता है। तो इस पिक्चर में देखिए, a hat seller was sleeping under a tree. तो देखिए एक हेट सेलर यानी कि एक टोपी बेचने वाला वो एक पेड़ के नीचे सोया हुआ था। तो यहाँ पे ट्री आ जाएगा, पेड़ के नीचे सोया हुआ था। There were some naughty monkey on the branches of a tree and they see his hats. तो देखिए यहाँ पे ब्रांचेज, इसके जो टहनियाँ हैं उस पर बहुत सारे नॉटी मंकी यानी नटखट मंकी जो है ना वो बैठे हुए थे ब्रांचों, उसके ब्रांचेस पे, और वो उसके जो हेड्स थे वो देख रहे थे, ठीक है। उसके बाद देखिए फिर क्या होता है, then they started to take them. उसके बाद उसने उसे लेना स्टार्ट कर दिया, यानी कि वो जितने भी हेड्स थे, टोपियाँ रखी हुई थी, वो उसे लेना, लेने लगा। उसके बाद देखिए फिर क्या होता है, the hat seller wake up due to the noise of the monkeys. उसके बाद जो हैट सेलर था, टोपी वाला जो था, वो उठा और वो उसके जो है ना वो बहुत शोरगुल मचा रहा था जो मंकी, इसलिए वो उठ गया, उसके कारण वो उठ गया। उसके बाद देखिए फिर क्या होता है, he throw a stone at the monkey. उसने एक स्टोन मंकी पर फेंका, मंकी के ऊपर फेंका। The monkey threw back all the hats, the monkey threw back all the hats on the ground and ran away. उसके बाद क्या हुआ, मंकी ने वापस जितने भी उसने हैट्स लिया था वो सारा उसने वापस फेंक दिया और वो भाग गया। तो ये था आपका स्टोरी, छोटा सा स्टोरी था जो कि आपको इसमें जो खाली जगह है उसमें आपको भरना है। तो इसी तरह से इसे आपको बनाना है, ठीक है। तो आप इसे बना लीजिएगा। और उसके बाद है यहाँ पे कि look at the pictures, rearrange the jumbled words to form meaningful words. तो देखिए यहाँ पे आपको पिक्चर देखना है, पिक्चर देख के आपको जो ये जम्बल्ड वर्ड दिए गए हैं यानी उल्टा पुल्टा करके जो ये वर्ड दिया गया है उसे आपको एक मीनिंगफुल वर्ड बनाना है, लिखना है, ठीक है। तो इस तरह से आप लिखेंगे। तो देखिए ये पिक्चर दिया गया है, तो ये क्या है, तो ये है रैबिट। और यहाँ जो वर्ड दिया है तो ये उल्टा पुल्टा करके दिया है, जम्बल्ड है। तो अब हम इसे सही लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, R A double B I T, ये हो गया रैबिट, ठीक है, तो रैबिट लिख देंगे इस तरह से। उसके बाद ये क्या है, तो ये है एलिफेंट। तो एलिफेंट का ये देखिए ये जम्बल्ड है, तो हम सही लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, E L E P H A N T, elephant. उसके बाद देखिए ये क्या है, तो ये है कैमल। तो कैमल का देखिए ये जम्बल्ड है, तो कैसे लिखेंगे correct, C A M E L, camel. उसके बाद ये क्या है, तो ये है जेबरा। तो जेबरा का ये जम-, जम्बल्ड है, तो सही लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, Z E B R A, zebra. उसके बाद देखिए ये क्या है, तो ये है एरोप्लेन। तो ये जम्बल्ड है, तो करेक्ट कैसे लिखेंगे, A E R O P L A N E, aeroplane. इसके बाद ये क्या है, तो ये है माउस। तो ये जम्बल्ड है, तो M O U S E mouse, तो ये करेक्ट होगा। तो इस तरह से इसे हम लिख लेंगे। और उसके बाद है यहाँ पे read these words and write them below. अब देखिए ये जो वर्ड्स हैं आपको पढ़ना है और इसे नीचे लिखना है, ठीक है। तो ये देखिए ये जो वर्ड्स हैं क्या है, a bat, a ball, a map, a tap, a cat. तो इस तरह से है। तो आपको ये नीचे ना अच्छे से बिल्कुल सजा के बढ़िया से अच्छे हैंड राइटिंग में, ये कर्सिव में दिया गया है, तो आप इसे अच्छे हैंड राइटिंग में इस तरह से आप लिखेंगे, ठीक है। सुंदर हैंड राइटिंग में यहाँ भी यहाँ भी एकदम अच्छा से लिखिएगा बुक में, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पर भी लिखना है अच्छे हैंड राइटिंग में इस तरह से। और देखिए यहाँ भी लिखना है, यहाँ भी, यहाँ भी, और ये भी इस तरह से ही यहाँ सारा लिखना है। तो इस तरह से आप अच्छे से लिख लीजिएगा। उसके बाद है यहाँ पे look, read and join the words to the pictures. अब देखिए यहाँ पे आपको देखना है और जो पिक्चर दिया गया है और वर्ड दिया गया है उसे आपको ज्वाइन करना है, यानी मिलाना है। The first one has been done for you, और जो फर्स्ट में है वो आपके लिए यहाँ, यहाँ पर यानी कि दिया गया है। तो देखिए एक कैसे बताया गया है, ए बैट, बैट है तो इसे यहाँ पे ज्वाइन करेंगे। तो देखिए ये वाला है ना, मैचिंग करेंगे, यानी मैचिंग करना है आपको, तो ये इसमें मैचिंग कर देंगे। सेकंड क्या है, ए शिप। तो शिप का देखिए यहाँ पे है शिप, तो शिप के साथ में शिप को मैचिंग कर देंगे। ये देखिए यहाँ से लाके इसे हम यहाँ पर मैचिंग करेंगे। उसके बाद है थर्ड में क्या है, ए बनाना। तो बनाना को हम मैचिंग करेंगे, यहाँ पे है बनाना, तो इसे हम यहाँ से लाके इसे यहाँ पे मैचिंग करेंगे। ये हो गया। उसके बाद देखिए फिर क्या है, ए बोट। तो बोट यहाँ ऊपर में है, तो ये बोट को हम यहाँ से लाके यहाँ मैचिंग करेंगे।
यहाँ से से यहाँ पे मैचिंग कर देंगे बोट। उसके बाद देखिए ए पिग, तो पिग को यहाँ पे करेंगे मैचिंग। उसके बाद है ए बुल, तो बुल यहाँ ऊपर में है तो इसे हम यहाँ पे मैचिंग करेंगे। यहाँ से लाके इसे इस तरह से यहाँ इस तरह से मैचिंग कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ इधर इस तरह से मैचिंग कर दिए, साढ़े को हो गया। और उसके बाद इस साइड में है तो इधर भी मैचिंग करना है। उसके बाद देखिए एन आउल, तो इधर देखिए ए का था और यहाँ एन का है, तो एन आउल वॉवेल और कॉन्सोनेंट है ना, तो दोनों अलग अलग है। तो यहाँ देखिए वॉवेल है, तो वॉवेल के साथ हम क्या लगाते हैं, एन लगाते हैं। तो यहाँ एन आउल हो गया, तो यहाँ मैचिंग करेंगे। और उसके बाद देखिए एन एलिफेंट है, अब यहाँ देखिए एन एलिफेंट है तो इसमें हम यहाँ पे मैचिंग कर देंगे। और उसके बाद है एन अम्ब्रेला, तो यहाँ पे है अम्ब्रेला, तो यहाँ पे मैचिंग करेंगे। और उसके बाद एन इंक पॉट है, तो इसमें भी हम यहाँ मैचिंग करेंगे। उसके बाद क्या है, एन ऑरेंज है, तो इसे यहाँ पे मिलाएंगे। और उसके बाद क्या है, एन एग है, तो एग के साथ में मिला देंगे। तो इस तरह से ये सारे को हम अच्छी तरह से मैचिंग कर देंगे। तो ये बन चुका है। उसके बाद है यहाँ पे कि read, write and colour it. अब देखिए आपको यहाँ पे पढ़ना है, लिखना है और कलर करना है। तो यहाँ पे देखिए क्या है, ए रेड एप्पल, तो यहाँ पे दिया गया है ए रेड एप्पल। अब रेड एप्पल है तो इधर आप इस साइड में लिख देंगे, सेम इसी को कॉपी कर देना है, ए रेड एप्पल लिख देंगे। तो अब देखिए इसमें हम कलर भी करेंगे, ठीक है, लिख के इसे और इसमें कलर कर देना है। तो इस तरह से आप इसमें कलर कर दीजिएगा। उसके बाद है ए पिंक कप। अब देखिए ये पिंक कप है और आपको जो कलर इसमें दिया गया है वही कलर करना है, ठीक है। इसमें रेड कलर कर देंगे। उसके बाद पिंक कप है तो यहाँ पे सेम उसी तरह से कॉपी कर लेंगे ए पिंक कप और इस कप में पिंक कलर भर देंगे। उसके बाद है यहाँ पे एन ऑरेंज अम्ब्रेला, तो इधर भी लिखेंगे एन ऑरेंज अम्ब्रेला। उसके बाद यहाँ पे हम इसमें कलर भी करेंगे। उसके बाद है ए ब्लू टी पॉट। अब देखिए ए ब्लू टी पॉट है, ब्लू कलर का है, ए ब्लू टी पॉट इधर भी लिखेंगे और इस टी पॉट में ब्लू कलर करेंगे। तो इस तरह से इसे बना लेंगे। उसके बाद है यहाँ पे find the missing letters from the square box and complete the words.
तो यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, जो मिसिंग लेटर है ना वो आपको लिखना है और वर्ड को कंप्लीट करना है, ठीक है। और ये देखिए स्क्वायर बॉक्स है यहाँ पे, इसमें दिया गया है, जो मिसिंग लेटर है वो दिया गया है। तो इसमें देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए फर्स्ट में जो है तो यहाँ पे बी मिसिंग है, यानी कि यहाँ पे ब्राउन लिखा गया है, तो यहाँ पे बी मिसिंग है तो बी लिख देंगे। और बी देखिए यहाँ पे, यहाँ पर भी दिया गया है। उसके बाद देखिए दूसरे में क्या है, ब्लू है, तो यहाँ पे बी मिसिंग है तो यहाँ पे ब्लू, यहाँ देखिए बी लिखेंगे और यहाँ पे ब्लू हो जाएगा। उसके बाद क्या है, ग्रीन, ग्रीन है, ग्रीन में जी मिसिंग है तो जी यहाँ से हम लेंगे और यहाँ पे जी लिख देंगे, ग्रीन हो गया। उसके बाद है वॉयलेट, तो यहाँ पे वी मिसिंग है तो यहाँ पे हम वी लिखेंगे, यहाँ पे बी दिया गया है, लिख देंगे। और उसके बाद यहाँ पे क्या है, येलो है, तो येलो में वाई मिसिंग है तो वाई यहाँ से लेंगे और यहाँ लिख देंगे येलो। उसके बाद है रेड, तो रेड में आर मिसिंग है तो आर हम यहाँ पे लिखेंगे तो हो गया रेड। उसके बाद क्या हो जाएगा, ऑरेंज, तो ऑरेंज में देखिए ओ मिसिंग है तो यहाँ पे हम ओ लिखेंगे तो हो गया ऑरेंज। उसके बाद क्या है, पिंक में पी मिसिंग है, है ना, तो पी मिसिंग है तो यहाँ पे हम लिखेंगे पी लिखेंगे तो ये पूरा हो गया, ठीक है। तो इस तरह से ये कंप्लीट हो चुका है आपका ये चैप्टर पूरा हो चुका है। तो आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए, और अगर अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरे सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और आपको कहीं भी समझने में प्रॉब्लम हो रही हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो चलिए बच्चों, मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.